बीजेपी की झारखंड इकाई के सह प्रभारी Himanta Biswa Sarma ने कहा कि अमित शाह तीन नवंबर को और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अगले दिन यानी कि चार नवंबर को झारखंड में दो जनसभा को संबोधित करेंगे। पीएम मोदी गढ़वा और चाईबासा में चुनावी सभा को संबोधित करेंगे। Himanta Biswa Sarma ने कहा कि इस बार झारखंड में एनडीए की सरकार बनेगी। उन्होंने कहा कि किसानों से हेमंत सरकार ने छल किया है, इसलिए Hemant Soren को किसानों से माफी मांगनी चाहिए। तो Himanta Biswa Sarma ने हमला बोला है झारखंड सरकार पर, किसानों के साथ छल करने का Himanta Biswa Sarma ने आरोप लगाया है और कहा कि किसानों के साथ हेमंत सरकार ने छल किया है और जिसका जवाब झारखंड की जनता चुनाव में जरूर देगी। तो मोदी और शाह के दौरे के बारे में भी Himanta Biswa Sarma ने जानकारी दी है। गौरतलब है कि Himanta Biswasarma असम के मुख्यमंत्री होने के साथ साथ झारखंड चुनाव सह प्रभारी हैं और झारखंड चुनाव के मद्देनजर इनकी गतिविधियां सबसे तेज देखने को मिली हैं।
भारत की सम्मानीय प्रधानमंत्री जी चार नवंबर को झारखंड आएंगे और दो जनसभा को संबोधित करेंगे। भारत की माननीय गृह मंत्री जी तीन तारीख झारखंड आएंगे और तीन जनसभा को संबोधित करेंगे। दीपावली का तुरंत बाद हमारे चुनाव का प्रचार प्रसार शुरू हो गए और हम विश्वास करता हूं और हम ये मान के चलता हूं कि जनता जनार्दन इस बार हमें आशीर्वाद देंगे। भारत की सम्मानीय प्रधानमंत्री जी चार नवंबर को झारखंड आएंगे और दो जनसभा को संबोधित करेंगे। भारत की माननीय गृह मंत्री जी तीन तारीख झारखंड आएंगे और तीन जनसभा को संबोधित करेंगे। दीपावली का तुरंत बाद हमारे चुनाव का प्रचार प्रसार शुरू हो गए और हम विश्वास करता हूं और हम ये मान के चलता हूं कि जनता जनार्दन इस बार हमें आशीर्वाद देंगे। एनडीए बीजेपी का सरकार बनेगा झारखंड में, ये मैं मान के चलता हूं।
और चलिए इसी खबर पर अधिक जानकारी के लिए सहयोगी श्रुति हमारे साथ लाइव जुड़ी हुई है। अब श्रुति, अगर बात की जाए तो चुनाव के मद्देनजर चार तारीख को योजना है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का चुनावी जनसभा होने वाला है। माना जाता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब भी चुनावी सभा में भाषण देते हैं तो काफी प्रभावकारी, काफी प्रभावशाली उनका भाषण माना जाता है। चूंकि चार नवंबर को जो रैली होने जा रही है उनकी बीस विधानसभा क्षेत्र के लोगों से सीधा वो संवाद करेंगे और उन्हें संबोधित करेंगे। क्या लगता है कितनी की संख्या में लोगों की भीड़ जमेगी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सुनने के लिए?
जी, बीजेपी पूरी तरीके से तैयार नजर आ रही है राकेश। इसी बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का दौरा भी है चार तारीख को। आपको बता दें उसके लिए सभी लोगों ने अपनी कमर कस ली है। आज यहाँ रांची बीजेपी ऑफिस में बीजेपी जो मीडिया सेंटर का उद्घाटन हुआ, इसी बीच राज्यसभा सांसद लोग मौजूद रहे। यहाँ पर संजय सेठ भी मौजूद हैं, उनसे भी एक बार बातचीत करेंगे कि जो चुनाव है उसको लेकर के तैयारी है वो तेज हो चुकी है। इसी बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो दौरा है वो काफ़ी ज़्यादा अहम माना जा रहा है। उससे पहले अमित शाह का भी दौरा है, तो कहीं ना कहीं बीजेपी पूरी तरीके से तैयार नजर आ रही है। अभी बात करने की कोशिश करेंगे, संजय सेठ यहाँ पर मौजूद है। तो कहीं ना कहीं बीजेपी पूरी तरीके से तैयार नजर आ रही है। आपको बता दें कि जो योजनाएं हैं वो बीजेपी लेकर के आई है और कहीं ना कहीं लोगों का काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट नजर आ रहा है। हमारे साथ संजय सेठ मौजूद है, उनसे बातचीत करते हैं। सर, बीजेपी कितने तरीके से तैयार है, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भी दौरा है तो उसको लेकर के कितना कुछ तैयारी?
देखो, हम तो तैयार हैं, अब झारखंड की जनता भी तैयार है। विदाई समारोह का डेट भी तय हो गई है। अब तो 23 तारीख को विदाई समारोह होगा। देश की सबसे भ्रष्टतम पार्टी कांग्रेस पार्टी, झारखंड मुक्ति मोर्चा जिसने बालू लूट लिया, कोयला लूट लिया, जिसने सेना की जमीन लूट ली, जिसने आदिवासियों की जमीन लूट ली, जिसने सब कुछ लूट लिया, जिसने युवाओं पे लाठी चार्ज किया, जिसने सारे कहते हैं ऐसे ऐसे वायदे किए, एक भी वायदा नहीं पूरा किया। अब विदाई समारोह तय है, इनकी विदाई तय है और जनता इन दोनों किनारे लगाने।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का दौरा है झारखंड में, चार तारीख को वो आ रहे हैं, लोगों में भी खास उत्साह देखने को मिल रहा है। आप लोग कितने ज्यादा तैयार हो उसको?
क्यों ना हो, जिस व्यक्ति ने देश की तकदीर और तस्वीर बदल दी, दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी आर्थिक शक्ति बन गए हम, अब तीसरी बनने जा रहे हैं, दुनिया की चौथी सबसे बड़ी सैन्य शक्ति बन गए। दुनिया मोदी की ओर देख रही है कि दुनिया में शांति लाना है मोदी को लाओ, दुनिया में सौहार्द लाना है मोदी को लाओ, यूक्रेन रसिया का युद्ध रोकना है मोदी को लाओ, इजराइल अरब कंट्रियों में युद्ध रोकना है मोदी को लाओ, दुनिया को विकास के पथ पे लौड़ा दौड़ाना है मोदी को लाओ। मोदी ये चेहरा, मोदी मतलब डेवलपमेंट, मोदी मतलब विकास।
तो यानी कि कह सकते हैं, देख सकते हैं आपने अभी भी संजय सेठ ने बताया कि मोदी यानी कि चेहरा यानी कि विकास, जिस तरीके से पूरे देश भर में विकास हो रहा है तो झारखंड भी इस बार विकास के लिए तैयार है। राकेश।
श्रुति, झारखंड की राजनीति में अगर फिलहाल अभी बात की जाए तो चुनाव के मद्देनजर एक ऐसा नेता जो सबसे ज्यादा एक्टिव नजर आ रहा है, हम बात कर रहे हैं झारखंड चुनाव के सब प्रभारी और असम के मुख्यमंत्री Himanta Biswa Sarma का। शिवराज सिंह चौहान चुनाव प्रभारी हैं, लेकिन सब प्रभारी की अगर बात की जाए Himanta Biswa Sarma सबसे ज्यादा एक्टिवनेस उसमें देखी जा रही है। चुनाव के पहले से चुनाव के बीच तक और लग रहा है कि रिजल्ट आते आते तक उनकी भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण होने जा रही है, क्योंकि झारखंड में जितने भी पार्टियों का दल बदल हुआ है, चाहे वो सीता सोरेन आई हो या फिर जो भी बदलाव हुए हैं, उनमें माना जा सकता है कि Himanta Biswa Sarma क्या भूमिका रही है। अगर नतीजे बीजेपी के पक्ष में आते हैं, एनडीए के पक्ष में आते हैं, तो क्या ये कह सकते हैं श्रुति, क्या Himanta Biswa Sarma ने बहुत ही अहम भूमिका निभाई है इसमें?
तो काफी भूमिका उनकी दिखाई दे रही है और उनका हर स्टेटमेंट बीजेपी को कहते हैं एक पॉजिटिव पॉइंट की तरफ लेकर के जा रहा है। हमारे साथ बीजेपी के प्रवक्ता अजय शाह मौजूद हैं, उनसे भी बातचीत करेंगे। सर, Himanta Biswasarma का जो बयान है घुसपैठी को लेकर, बांग्लादेशी घुसपैठी को लेकर, या बीजेपी जिस तरीके से रेस में नजर आ रही है, तो उनका जो बयानबाजी है वो कितना इम्पैक्टफुल होने वाला है या नेगेटिव जाएगा बीजेपी के?
देखिए, Himanta Biswasarma जी हमारे काफ़ी सीनियर लीडर है ना, वो सिर्फ असम के मुख्यमंत्री नहीं है, हमारे चुनाव सह प्रभारी भी है। और जब से Himanta Biswasarma झारखंड में आए तब से झारखंड में आप देखेंगे तो मोमेंटम गजब का क्रिएट हुआ है। और हमारे जितने भी कार्यकर्ता है, भाजपा के लोग हैं, वो Himanta Biswasarma से काफ़ी प्रेरणा लेते हैं और हम सब काफ़ी उत्साहित होते हैं उनको देख करके। तो कहीं ना कहीं Himanta Biswasarma जो भी सोचते हैं या फिर आगे की उनकी जो भी प्लानिंग है, उसका असर जो है आज भी भारतीय जनता पार्टी में है और जब हम सरकार में आएंगे तभी उनका असर जो यहाँ पर देखने को मिलेगा।
तो क्या तैयार है इस बार बीजेपी पूरी तरीके से? चूंकि 4 तारीख को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भी दौरा है, अभी अभी संजय सेठ ने भी कहा कि इस बार परिवर्तन के लिए तैयार है और मतलब जो कहते हैं बिल्कुल चेहरा पीएम मोदी जो लोग पसंद कर रहे हैं, तो बीजेपी कितनी तैयार है उसके लिए?
देखिए, नरेंद्र मोदी जी जब पिछली बार यहाँ पर अक्टूबर में जमशेदपुर में आए थे तो उसी समय एक समझेंगे कि एक तरह का माहौल क्रिएट हो गया था पूरे झारखंड में। और वो माहौल ऐसा था कि उसी समय ऐसा लग रहा था कि झारखंड जो परिवर्तन के लिए तैयार हो चुका है। और उसके बाद हमने एक परिवर्तन जो यात्रा की थी, जो परिवर्तन यात्रा एक डिसेंट्रलाइज सिस्टम था, जो कि पूरे प्रदेश में हमने लोगों के नब्ज को देखा और ये महसूस हुआ कि पूरे के पूरे प्रदेश के लोग जो है वो इस सरकार से पूरी तरह से त्रस्त है और कहीं ना कहीं बदलाव चाहते हैं। और इसलिए हमने नारा भी दिया था कि ना सहेंगे ना कहेंगे, इस सरकार को जो है बदल कर रहेंगे।
तो देख सकते हैं, कह रहे हैं ना सहेंगे सरकार को।
जी श्रुति, एक सवाल ये भी उठता है कि घुसपैठियों का मुद्दा जो लगातार उठाया जा रहा है, कि डेमोग्राफी चेंज का मुद्दा उठाया जा रहा है, तो क्या ये जो मुद्दा है सिर्फ बयानों तक ही सीमित या फिर जमीन पर उसका असर भी देखने को मिल रहा है? और बीजेपी के नेता चुनाव में इसे किस तरह भुनाने की तैयारी में लगे हुए हैं, क्या लगता है फायदा मिलेगा चुनाव में इसका?
मुद्दा है सर, घुसपैठियों का मुद्दा बार बार नजर आ रहा है, फायदा इससे मिलेगा चुनाव में, चूंकि बार बार आप उसे लेकर के आ रहे हैं। और ऐसे में Hemant Soren ने भी कहा था कि असम के मुख्यमंत्री जो Himanta Biswasarma है आकर के बयानबाजी कर रहे हैं, तो असम में जो घुसपैठी हैं उनको क्यों नहीं देख रहे हैं, झारखंड को इस तरीके से देख रहे हैं?
देखिए, सबसे पहली बात तो फ़ायदे और नुकसान की बात ही नहीं है। अगर कोई मुद्दा जो कि झारखंड के सोशियो इकोनॉमिक चीज़ों से जुड़ा हुआ है तो हम उस मुद्दे को उठाएंगे। अगर हमें लग रहा है कोई मुद्दा जो जनता को मालूम होना चाहिए ताकि जनता इस बेसिस पे वोट कर पाए, अपने सरकार को ठीक से चुन पाए, तो हम उस मुद्दे को उठाएंगे। चुनना नहीं चुनना और फिर इसको मानना नहीं मानना वो जनता के हाथ में। जहाँ तक आपने आसाम की बात की तो अगर आप देखेंगे तो 1985 में राजीव गांधी गवर्नमेंट और आसाम स्टूडेंट यूनियन के बीच में जो आसाम अकॉर्ड साइन हुआ था 1985 में, उस आसाम अकॉर्ड को वही का वही रखा गया, कभी भी कांग्रेस पार्टी ने उसको इंप्लीमेंट नहीं किया। बाद में 2010 के आसपास में जो है सुप्रीम कोर्ट भी एक्टिव हुई, मोदी सरकार एक्टिव हुई और कहीं ना कहीं आसाम अकॉर्ड का इंप्लीमेंटेशन जो हम देखते हैं, तो अगर आप देखेंगे ट्रैक रिकॉर्ड हमारा, तो Himanta Biswasarma जब से आसाम में आए हैं तब से आसाम अकॉर्ड जो कि एक बेसिक लॉ है, जो लॉ के बांग्लादेशी घुसपैठियों के खिलाफ है, उनको वहाँ से आइडेंटिफाई करना, वहाँ से निकालना है, तो उसका इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन अगर आप आसाम में देखेंगे तो Himanta Biswa Sarma के आने के बाद ही हुआ है और इसलिए वो डंके की चोट पर यहाँ पर भी इस मुद्दे को उठा रहे हैं।
ये पंच प्रण जो बीजेपी लेकर के आई है, पंच प्रण योजना है, इसका कितना लाभ मिल सकता है इस बार आने वाले चुनाव में?
देखिए, आपने देखा होगा कि पंच प्रण जब हमने लॉन्च किया तो उस लॉन्च करने से पहले हम अपनी परिवर्तन यात्रा जो खत्म कर चुके थे। तो परिवर्तन यात्रा का मकसद यही था। झारखंड में आप देखेंगे तो एक बहुत यूनिक कॉन्टेक्स्ट आपको मिलेगा। यहाँ पर पलामू की समस्या कुछ और है, चाईबासा की समस्या कुछ और है, सारे सारे जो जिले उनकी समस्या कुछ और है। तो जो डिसेंट्रलाइज तरीके से हम लोग घूम रहे थे और सब हर तरह की जनता का हमने मन को टटोला और उसके बाद में एक पंच प्रण हम लेकर के आए। और पंच प्रण जो, जैसा कि आप जानते हो कि भारतीय जनता पार्टी जो है वो सांस्कृतिक राष्ट्रवाद पर वो यकीन करती है। और ये जो पंच वर्ड है, अगर आप देखेंगे हमारा संविधान देखेंगे तो वहाँ पर हम पंच निष्ठा की बात करते हैं और हमेशा ये पांच है, जैसे कि पंच देवता की हम पूजा करते हैं। तो कहीं ना कहीं भारत की जो संस्कृति है और झारखंड की जो संस्कृति है उसका समय समावेश जो आपको इस पंच प्रण में देखने को मिलेगा।
जी श्रुति, अगर उनके पास समय तो एक सवाल जरूर लेना चाहेंगे उनसे कि चूंकि झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भ्रष्टाचार के आरोप में पांच महीने तक जेल में रहे, हालांकि सबूतों के अभाव में कोर्ट ने उन्हें जमानत दे दी है, तो क्या लगता है कि बीजेपी के खिलाफ कहने के गलत मैसेज गया और जनता के बीच वो जाएंगे तो कैसे जस्टिफाई करेंगे इस चीज को?
तो इस तरीके से आप देख सकते हैं बीजेपी हमारे एंकर राकेश सर, उनका एक और सवाल है कि जेएमएम ने भी अपने कार्यकाल को ऑलमोस्ट पूरा कर लिया है, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी पाँच महीने के लिए जेल गए, हालांकि उसको पुष्टि नहीं की जाती है कि वो किस आधार पर थे, लेकिन क्या अब वो जनता के बीच जाएंगे तो उन्हें क्या लगता है उनके लिए नेगेटिव फैक्टर होगा या वो पॉजिटिव वे में बाहर आएंगे?
देखिए, हेमंत सोरेन सरकार को मैं आपको बस एक इंसिडेंट में समअप कर दूंगा। अगर आप देखेंगे तो परसों एक न्यूज़ जो अखबार में काफ़ी छाया हुआ है, जैसे कि झारखंड में जो एजुकेशन सिस्टम है तो वहाँ पर आप देखेंगे कि बहुत जो लोग हैं वो ओपन यूनिवर्सिटी की तलाश में, जैसे कि Indira Gandhi national open university के तर्ज पर यहाँ पर एक Jharkhand national Jharkhand state open university बना हुआ है। लेकिन हमने ये देखा कि पिछले तीन साल में उस यूनिवर्सिटी को ज़मीन तक यहाँ मुहैया नहीं कराई गई। लेकिन वहीं अगर आप दूसरा एग्जाम्पल देखेंगे तो सेना की, मुझे जहाँ तक याद आ रहा है, पचास एकड़ की ज़मीन को घेराबंदी करके बिल्कुल उसके डॉक्यूमेंट्स को चेंज करके बिल्डर्स के हाथ में दे दिया गया। तो पिछले पाँच साल में जब भी बिल्डर्स को ज़मीन चाहिए होती है तो उनको हमेशा मिलता है, चाहे उसके लिए कितने भी रूल्स को तोड़ना पड़े। लेकिन यहाँ पर एक एजुकेशन के लिए अगर ज़मीन ढूंढी जा रही है तो उनको पिछले तीन साल से ज़मीन तक जो मुहैया नहीं कराई जा रही है। और आज झारखंड स्टेट ओपन यूनिवर्सिटी एक छोटी सी बिल्डिंग में एक छोटे से कमरे से चल रहा है और बहुत सारे कोर्सेज को रन कर रहा है। इस इंसिडेंट से मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ कि हेमंत सोरेन सरकार की पिछले पाँच साल में प्रायोरिटीज़ क्या रही है स्टेट गवर्नमेंट को रन करने में।
तो देख सकते हैं राकेश, हेमंत सोरेन की जो टॉप प्रायोरिटीज़ है, मुख्यमंत्री की प्रायोरिटीज़ क्या रही है एजुकेशन सिस्टम को लेकर के, हमारे साथ प्रवक्ता थे बीजेपी के अजय शाह, उन्होंने ये सारी जानकारी दी। राकेश।
जी चलिए, आप हमारे साथ बने रहेंगे श्रुति।